हेलो दोस्तों इस वेडियो में हम ये जानेंगे कि रावड किस भासा में बातचित करता था देगे रावड लंका करहने वाला था जहां हिंदी या संस्किर्थ नहीं बोली जाती थी जबकि भगवान राम उत्तर परदेश की आयुद्धा करहने वाले थे तो फिर दोनों आपस में बातचित कैसे करते थे ऐसे में सवाल ये उठता है कि रावड असल में किस भासा में बात करता होगा कई लोग का मानना है कि राम और रावड संस्किर्थ में बात किये थे इसलिए इससे अंदाजा लगाया जाता है कि रावण संस्किर्थ में ही बात करता होगा कई लोग का मानना है कि सिवतांडो स्रोत तमिल में भी है और कहा जाता है कि या पहले तमिल में लिखा गया था तमिल भासा को लेकतर किया है कि रावर्ड जिस रीजन में सासन करता था वहां तमिल भासा ही चलन में है लोग यह भी कहते हैं कि क्योंकि रावर्ड लंका कर रहने वाला था इसलिए उसकी मात्र भासा तमिल रही होगी